Industry 4.0 तो क्या industry 1.0, 2.0, 3.0 ये कहाँ गई? आज हम इन सब के बारे में बात करेंगे। Industry 1.0 बोला जाता है लेट सेवनटीन हंड्रेड में, मीन्स सेवनटीन सेवेंटी, सेवनटीन एट्टी और अर्ली एटीन हंड्रेड में शुरू हुई थी, जब स्टीम इंजन आया था। तो पहले सब कुछ काम एग्रीकल्चर से होता था या मैनुअल होता था। जब स्टीम इंजन और स्टीम पावर, वाटर पावर, उससे जो है बहुत सारी मशीनें बनने लगी और फैक्ट्री उनके थ्रू बनने लगी, तो वो बहुत बड़ा एक रिवॉल्यूशन था। तो जैसे उस टाइम पे बहुत सारी चीज़ें, फिर ये स्टीम इंजन के थ्रू ट्रेन का भी हो गया और फैक्ट्रीज़ का हो गया। एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात ये है कि फैक्ट्री जब पहले बनते बनी होती थी तो फैक्ट्री के अंदर जो सामान रखने का होता है, जिसे हम इन्वेंट्री बोलते हैं, तो पहले तो रेलगाड़ी उतनी चलती नहीं थी, सामान जो है वो you know किसी तरह से मैनुअली या हॉर्स राइड करके ऐसे पहुंचाया जाता, तो बहुत टाइम लगता था। तो सब फैक्ट्री वाले कई महीनों का सामान अपने पास रखते थे, तो इन्वेंट्री बहुत सारी रहती थी। जब स्टीम इंजन आया तो उससे सामान जल्दी आने लगा, तो एक बहुत बड़ा इम्प्रूवमेंट हुआ, क्योंकि अब उन्हें उतनी इन्वेंट्री नहीं रखनी थी, क्योंकि उन्हें मालूम है कि सामान ख़त्म होगा, हम ऑर्डर करेंगे तो पहले जितने महीने लगते थे अब शायद दिन लगेंगे, या पहले कहीं दिन लगते थे तो शायद अभी हफ्ता लगेगा। तो इस टाइप से जो कुछ भी है, तो इस टाइप से सेकेंडरी इम्पैक्ट होते जाते हैं। तो पहला इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हम बोल सकते हैं कि कुछ seventy late seventeen hundred early eighteen hundred में आया स्टीम इंजन के कारण। दूसरा इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन वो बोलते हैं जब इलेक्ट्रिसिटी आई, क्योंकि अब क्या हुआ, पहले तो फैक्ट्री जो बनती थी वो आ, ये देखा जाता था कि भाई फैक्ट्री हम किसी नदी के पास या ऐसी किसी जगह पे बनाए जहाँ से स्टीम पावर मिल पाए और फैक्ट्री हमारी चले। पर अब जब इलेक्ट्रिसिटी आ गई तो ये क्राइटेरिया अब चेंज हो गया, क्योंकि अब आप फैक्ट्री कहीं भी बना सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी से तो फिर और दूर दूर की जगह पर मे बी जहाँ पर आपको रॉ मटेरियल मिल रहा है, जहाँ आपको टैलेंट मिल रहा है, आप फैक्ट्री वहाँ डाल सकते हैं। तो और उसी कारण और भी मोबिलिटी आ गई, उसी टाइम पे कार भी आई और बहुत सारी और चीज़ें हुई, जिससे कि फिर से एक दूसरा टाइप का रिवॉल्यूशन आया, इलेक्ट्रिसिटी, स्टील आया उस वक्त। तो मतलब ये सब चीज़ें मिलाकर सेकेंड इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ। Third industrial revolution is 1970 टाइप से जब कंप्यूटर आया और लोगों ने कंप्यूटर यूज़ करना शुरू किया। तो कंप्यूटर से क्या हुआ कि अब जैसे कंप्यूटर का मेन वो है कि वो चीज़ों को बहुत जल्दी प्रोसेस कर लेता है, वो बहुत सारा इन्फॉर्मेशन ले सकता है और उसको प्रोसेस बहुत जल्दी कर सकता है। तो लोगों ने अपना काम जो है वो ऑटोमेट करना शुरू कर दिया। चाहे हम बैंक के अंदर ले लें, भाई वो पहले जैसे इन्हें इंटरेस्ट देने का है महीने में या क्वार्टर पे या हाँ ईयर एंड पे तो पहले तो बैंक जैसे ईयर एंड पे थोड़े कुछ दिनों के लिए बंद कर दिए जाते थे या बहुत ही लिमिटेड काम होता था क्योंकि सब बैठकर सब अकाउंट का इंटरेस्ट कैलकुलेट करते थे। अब कंप्यूटर आ गया तो ये चीज़ बहुत ही ईजी हो गई, आप एक तरह से डेली इंटरेस्ट कैलकुलेट कर सकते हैं। इसी टाइप से ये कंप्यूटर आने से बहुत कुछ चीज़ें automation शुरू हो गया फैक्ट्रीज़ में। You know जो कुछ भी काम आप कंप्यूटर में वो सब डाल के आप समझ सकते हैं कि कैसे चीज़ें होने वाली हैं और डिज़ाइन और अच्छा सा होने लगा कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन उसे बोलते हैं। तो जो कंप्यूटर आया उससे हम बोल सकते हैं कंप्यूटर और इंटरनेट दोनों ही मिलाकर थर्ड Industrial Revolution हुआ। Fourth Industrial Revolution के लिए हम बोलते हैं that is like around 2011 में उसकी बोला गया था कि तब से आया है। And it's mainly related to connected devices. इसका क्या मतलब है? हमारे बहुत सारी तो जब कंप्यूटर आ गया, इंटरनेट आ गया, उसके बाद हमने फिर स्मार्टफोन देखा, स्मार्टफोन आया और बहुत सारी डिवाइसेस हैं, जैसे स्मार्ट वॉच हो गई या हमारा स्मार्टफोन हो गया या और भी चीज़ें इस टाइप से जो हैं जो कि डेटा कलेक्ट कर सकती हैं, उनको प्रोसेस कर सकती हैं और वो दूसरी मशीन को कम्युनिकेट कर सकती हैं। तो मेनली जो Internet of thing जो हुई और इसमें Industry 4.0 में it's more relevant कि वो इंडस्ट्रियल iiot उसे बोला जाता है। तो फैक्ट्री के अंदर फिर से अब वेरियस सेंसर लगा सकते हैं, वो सेंसर एक दूसरे से बात कर सकते हैं, देख सकते हैं कि असेंबली लाइन कैसे चल रही है, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हो गई। सिमिलरली इन्वेंट्री को वो सेंसर देख सकता है और इंफॉर्मेशन भेज सकता है। तो यहाँ फिर से ये Fourth Industrial Revolution है which is mainly with IoT and data, cloud computing आई जिससे कि आप बहुत ज़्यादा जल्दी से कंप्यूट कर सकते हैं, और एआई। मैं इन सब टर्म को मिला के मैंने बोला है ACID formula which is like artificial intelligence, cloud, Internet of thing and data. तो मेनली ये चार चीज़ें जो हैं ये हमारे Fourth Industrial Revolution में आई। तो मेन ये है कि Fourth Industrial Revolution में बहुत सारी मशीनें या बहुत सारी डिवाइसेस आपस में कनेक्ट होती गई और वो डेटा जो है उस डिवाइस पे कंप्यूट होकर जो इंफॉर्मेशन है, प्रोसेस इंफॉर्मेशन या डिसीजन या इंसाइट वो दूसरी मशीन को दे सकता है, दूसरी मशीन उस पर एक्शन ले सकती है, यू नो इस टाइप से काम हो सकता है। तो कहीं हम जैसे फैक्ट्री का एग्जांपल देखते हैं, जैसे मैंने बोला असेंबली लाइन में कुछ प्रॉब्लम हो रही है, फ्लो ठीक नहीं है, कुछ ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, फ्लोर पे कुछ और करने का है, इन्वेंट्री काम काम ख़त्म हो रहा है, नहीं हो रहा है, कहीं पे कुछ बॉटलनेक आइडेंटिफाई हो रही है, तो अभी वो सब चीज़ें मशीन कर सकती हैं क्योंकि वो देख रही हैं, उन्हें उनके पास डेटा है, उन्हें वो प्रोसेस कर सकती हैं और उनके पास वो एल्गोरिथम है जिससे उन्हें पता लग रहा है कि नहीं, आउटपुट आज का कुछ कम रहा, डिफेक्टिव प्रोडक्ट कुछ आज ज़्यादा हुए, कुछ इसका रीज़न शायद ये रहेगा, जो इनपुट मटेरियल है वो शायद कम आया या आउटपुट यू नो उतना नहीं हुआ। तो ये सब चीज़ें मिलकर fourth industrial revolution which is industry 4.0 उसे बोलते हैं। तो uh, मेरे हिसाब से अभी आगे और जो होगा, एंड मैंने एक और अपने वीडियो में बात की है मशीन कस्टमर्स, वो हम एक आगे रिवॉल्यूशन देखेंगे, which is sort of again the evolution of currently what we are seeing कि वेरियस मशीन है, उनके अंदर एल्गो हैं, वो कंप्यूट करके कुछ डिसीजन ले रही हैं, आगे मशीन कस्टमर होंगे, वो शायद परचेज और सेल का भी डिसीजन ले लेंगे आपके बिहाफ पे, एक बार आपने उन्हें ऑथराइज कर दिया है। तो ये ओवरऑल मिलाकर जो अभी स्टेट है that is industry 4.0। Hopefully आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको इसके बारे में और पढ़ना है तो आप मेरे वेबसाइट www.raktimsingh.com पे जाके पढ़ सकते हैं। Thank you.